हेलो एब्रीवन वेलकम टू इंजिनियर से इसक्वेशन पॉइंट इस वीडियो में पावर एलेक्ट्रोनिक्स 2021 का क्वेशन नमर्ट टू के और क्वेशन को सॉल्व करेंगे यह आपका थाइरिस्टर से रिलेटेड क्वेशन है क्वेशन क्या है देखिए टू का और में एक क्वेशन है एक्स्प्लेन दा कंस्ट्रक्शनल डीटेल अफे थाइरिस्टर 2021 में यह पुछावा क्वेशन है थाइरिस्टर का कंस्ट्रक्शनल डीटेल के बारे में एक्स्प्लेन करना है कैसे उसका कंस्ट्रक्शन होता है तो देखिए थाइरिस्टर क्या होता है थाइरि a semi conductor switching device थिरे क्या है continuously procedure switching इस john चार layer होता है और तीन जंक्शन होता है इट हैंग स्थिरी टर्मिनल थाकर में कितना टर्मिनल होता है त्री क्रमिनल होता है रडोड काथा और deg टीं टर्मिनल होता है थार Québec का नोड का रडोड और गे ए थारििस्टर consists of four layer of alternate p-type and n-type silicon semiconductor जंग्शन J1 J2 and J3 क्या कर रहा है सेमिकंडक्टर में क्या होता है चार लेयर होता है और यह पी टाइप एंट इस तरह से पी एन पी एन इस तरह से alternate way में है means P है फिर N फिर P फिर N तो कितना layer हो गया एक दो तीन चार चार layer हो गया आप देख सकते हैं यह आपका schematic diagram है thyristor का तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह 4 layer हो गया P N P N चार layer है और junction कितना है 3 junction है J1 J2 और J3 3 junction है और 3 terminal है thyristor में कितना anode gate और cathode anode gate और cathode अब आगर हम लोग बात करें तो gate जो होता है gate terminal वो nearer to cathode होता है क्या होता है usually जो है nearer to cathode होता है anode से दूर होता है यह इसका symbol हो गया thyristor का symbol हो गया यह जो देख रहे हैं यह anode terminal हो गया इधर आपका हो गया cathode terminal और यह गेट टर्मिनल तीन टर्मिनल हो गया यह सिंबॉल हो गया था इस वही चीज़ करना गेट टर्मिनल को जो है का धोर टर्मिनल के नजदिक रखा जाता है अगे देखिए टर्मिनल connected to outer end region is called cathode outer end region से जो connect किया जाता है उसको क्या बोला जाता है उसको cathode terminal बोला जाता है देखिए outer ये आप देख रहे हैं ये outer end region से connect करते हैं तो उस terminal को cathode बोलते हैं outer P region से connect करते हैं उस terminal को anode बोलते हैं और inner P region से connect करते हैं उस terminal को gate बोलते हैं means outer P, यह outer means बाहर ही बला हो गया, outer P terminal को क्या बोलते हैं, anode, outer, outer N layer जो है, उसको क्या बोला जाता है, cathode, और inner P layer से जो connect करते हैं, उसको बोलते हैं, gate, वह इचे लिखा हुआ है, देख सकते हैं अब, the terminal connected to outer N region, is called cathode, outer N region से जो terminal connected होता है, उसको cathode बोलते हैं, the terminal connected to outer P region, is called anode, and that connected to inner P region, is called the gate, और inner P region से जो connect होता है, उसको gate बोला जाता है, ठीक है, तो यह आपका था, constructional detail of thyristor, next question है, 2021 का ही 2 के और में पुछा हुआ question है, B नमर में है, define and show the latching and holding, latching and holding current in the VI characteristics, figure of thyristor, ठीक है, यहाँ पे holding current और latching current को define करना है, और उसके बाद क्या करना है, VI characteristics में दिखाना है, holding current और latching current को, ठीक है, तो देखिए, latching current और holding current का definition हम लोग देखेंगे, क्या कर रहा है, latching current का देखिए, it is defined as the minimum value of anode current, का रहा है, latching current को कुछ इस तरह से define करेंगे, यह anode current का वो minimum value होता है, which it must attain, during turn on process to maintain conduction, जो है, turn on करने के लिए, अधर कंड़क्शन मिंटेन करने के लिए, minimum जो है, उतना anode current जब तक नहीं होगा, when gate signal is removed, जब gate signal को remove कर दिया जाता है, car it is defined as the minimum value of anode current, anode current का वो minimum value, which it must attain, जो है, maintain करेगा, attain करेगा, during turn on process, मिंग जब आप thyristor को on करते हैं, तो minimum जो current होना चाहिए, वो क्या? latching current होना चाहिए, उससे कम होगा, तो thyristor आपका on नहीं होगा, जो means minimum current जो है, latching current को जब तक attain नहीं करेगा, तब तक thyristor जो है, on नहीं होगा, उससी तरह, means latching current का use कहां पर कहा जाता है, thyristor को on करने process में, while holding current की बात करें हम लोग, तो car it is defined as the minimum value of anode current, below which it must fall for turning of the thyristor, latching current का use, thyristor को on करने के लिए किया जाता है, holding current का use, जो holding current जो होता है, वो thyristor को off करने के लिए किया जाता है, ठीक है, तो car it the minimum value of anode current, यह anode current का वो minimum value है, below which it must fall for turning of, जो क्या हो, इससे कम होना चाहिए, तब जाके thyristor क्या होगा, off होगा, means holding current से जब कम होगा, below which it must fall, means minimum value जो होता है, ठीक है, below which it must fall for turning of thyristor, उससे कम होना चाहिए, holding current से तब जाके thyristor क्या होगा, on होगा, और minimum जो है value, latching current के बड़ाबर होगा, उसके बाद thyristor on होगा, means उससे कम होगा, तो thyristor on नहीं होगा, और off कव होगा, जब holding current से कम आपका value होगा, inode current का, तब जाके thyristor जो है, off होगा, और latching current जो है, greater than होता है, higher than होता है holding current, ये question भी आपको objective में पूछता है, which current is, which is larger, तो latching current जो होता है, याद रखे, latching current is greater than, या higher than holding current, latching current का use thyristor को on करने के लिए किया जएता है, holding current का use thyristor को off करने के लिएता है, minimum इतना current होगा, उसके बाद जो है, thyristor on होगा, और इस से कम, holding current से कम current होगा, anode current, उसके बाद thyristor जो है, off होगा, तो ये हम लोग देख लिए, इसका दोनों का definition, की मिशन। लैचंग करेंटпод का अब इसमें कर रहा है भीए करेक्टरेस्टिक्स फीग अलकर छिभर भीक्ठ जुए आपड़ींग घ्रिक्रेंट को दिखाना है तो यह आपका डा रहा तो कि लेचिंग करेंट वो हमेशा greater than holding current होगा तो यह भी आई करेक्टरिस्टिक्स है आप देख सकते हैं भी आई static iv या भी आई बोली है जिसमें different सारा चीज को बताया गया है बहुत ही important है इस तरह से आपको बना देना है और यह इस तरह से यहाँ पे यह reverse blocking mode है यहाँ पे यह reverse leakage current को दिखा गया है यह forward blocking mode है forward leakage current है यहाँ पे जो है i characteristics of thyristor तो यह आपका thyristor का भी है इस figure में भी लेचिंग करेंट और holding करेंट को दिखाया नहीं के लिए बोल रहा है ठीक है यह आपका forward conduction mode है जो की on a state के लिए यूज के जाता है और यहाँ पे reverse blocking mode है देख सकते हैं यहाँ पे forward blocking mode दिखाया गया है तो इस तरह से हम लोग दो कोशन को दिए देखे पहला 2021 का दूसरा का और कोशन था उसको हम लोग देखे और फिर दूसरा का और का भी कोशन है उसको हम लोग देखे दोनों से related कोशन है देख सकते हैं आप थैंक यू फोर वाचिंग दिस वीडियो थैंक यू सुमाद